नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे TTML लिमिटेड के बारे में। अगर बात करें कंपनी के स्टॉक प्राइस, कंपनी का स्टॉक 167 पर ट्रेड कर रहा है। आज के ट्रेडिंग सेशन में आपको यहाँ पर 4.99% का अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिला। अगर बात करें आज के ट्रेडिंग सेशन की, तो आज के ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक में जो है इस तरह का क्वार्टर फोर का रिजल्ट और फाइनेंशियल ईयर 2022 का रिजल्ट आया, जिसके कारण यहाँ पर आपको इस स्टॉक में अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिला। अगर बात करें कंपनी के मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की, तो कंपनी ने अभी तक दो हज़ार एक सौ उनहत्तर परसेंट का, एक सौ उन्यासी परसेंट तक का आपको रिटर्न दिया है। अगर हम बात करें पिछले एक साल की, तो पिछले एक साल में इस स्टॉक ने बारह सौ बयासी परसेंट तक का शानदार रिटर्न दिया है। अगर हम बात करें स्टॉक के बारे में अपडेट, तो आज के ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक में तेज़ी की वजह इसका क्वार्टर रिजल्ट है। अगर बात करें अपने क्वार्टर रिजल्ट की, तो अगर बात करें क्वार्टर थ्री और क्वार्टर फोर की, जहां क्वार्टर थ्री के अंदर कंपनी का टोटल रेवेन्यू दो सौ पचासी करोड़ था, वो कम होकर दो सौ सतहत्तर करोड़ हो गए हैं, यानी रेवेन्यू में आपको कमी देखने को मिली है। कंपनी का प्रॉफिट जहां 302 करोड़ था माइनस में, वो नेट प्रॉफिट माइनस दो सौ अस्सी, यानी यहाँ पर आपको इसके अंदर सात परसेंट तक का इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिला है। लेकिन कंपनी का नेट प्रॉफिट अभी भी माइनस के अंदर है, जो कि एक कंपनी के पक्ष में नेगेटिव इंडिकेशन है। अगर हम बात करें कंपनी की अर्निंग पर शेयर की, तो कंपनी का earning per share minus one point five five से कम होकर वन पॉइंट फोर फोर, जिसके अंदर सेवन पॉइंट वन जीरो की यहाँ पर आपको बढ़ोतरी देखने को मिली, जो कि कंपनी के पक्ष में काफ़ी अच्छा पॉइंट है। लेकिन इसमें कोई ज़्यादा इंप्रूवमेंट आपको देखने को नहीं मिल रहा है। अगर हम बात करें पिछले साल के क्वार्टर फोर की, पिछले साल के क्वार्टर फोर में जहाँ कंपनी का टोटल रेवेन्यू तीन सौ दो सौ सड़सठ करोड़ था, वो बढ़कर दो सौ सतहत्तर करोड़ हो गया। अगर अपन बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट, जहाँ पिछले साल के क्वार्टर फोर में माइनस दो सौ अट्ठासी करोड़ था, वो माइनस दो सौ अस्सी करोड़, यानी यहाँ पर आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। लेकिन यहाँ पर खास चेंज ज़्यादा इसमें आपको देखने को नहीं मिल रहा है। अर्निंग पर शेयर कंपनी का minus one point four five से कम होकर वन पॉइंट फोर फोर, यानी अर्निंग पर शेयर में भी यहाँ पर आपको हल्की सी तेज़ी देखने को मिली है, लेकिन ये कोई खास ज़्यादा इसमें आपको चेंजमेंट नहीं मिल रहा है। अगर अपन बात करें फाइनेंशियल ईयर 2021 और 2022 की, तो जहां फाइनेंशियल ईयर 2021 के अंदर कंपनी का टोटल रेवेन्यू दस एक हज़ार चौवन करोड़ था, वो बढ़कर ग्यारह सौ पाँच करोड़, यानी रेवेन्यू के अंदर यहाँ पर चार पॉइंट सात आठ परसेंट की आपको तेज़ी देखने को मिली है। नेट प्रॉफिट कंपनी का उन्नीस सौ छियानवे से कम होकर, सॉरी बढ़कर माइनस उन्नीस सौ छियानवे से कम बढ़कर बारह सौ पंद्रह करोड़, यानी नेट प्रॉफिट के अंदर आपको थर्टी नाइन परसेंट तक का इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। लेकिन अभी भी कंपनी का नेट प्रॉफिट जो कि माइनस में बारह सौ पंद्रह करोड़ है। अगर हम बात करें कंपनी का earning per share minus ten point two one से माइनस सिक्स पॉइंट टू टू, यानी कंपनी का अर्निंग पर शेयर में सुधार हुआ है, लेकिन कंपनी का अर्निंग पर शेयर भी, भी आपको माइनस में देखने को यहाँ पर मिल रहा है। अगर हम बात करें कंपनी के प्रीवियस कुछ सालों के रिजल्ट की, तो अगर हम बात करें पिछले कुछ सालों की, तो जहां 2017 के अंदर कंपनी का नेट प्रॉफिट माइनस दो हज़ार तीन सौ छप्पन था, वो बढ़कर 2018 के अंदर नौ हज़ार आठ सौ इकतालीस, और 2019 की अगर बात करें तो माइनस छः सौ सड़सठ। अगर हम बात करें 2020 और 21 की, तो 2020 और 21 के अंदर आपको कंपनी का नेट प्रॉफिट है जो यहाँ पर इंप्रूवमेंट होता हुआ दिखाई दे रहा था। जहाँ 2020 के अंदर कंपनी का नेट प्रॉफिट से माइनस सैंतीस सौ चौदह करोड़ था, वो बढ़कर माइनस उन्नीस सौ छियानवे करोड़ हो गया। अगर हम फाइनेंशियल ईयर 2022 की अगर बात करें तो यहाँ पर भी आपको इसमें इंप्रूवमेंट देखने को मिला है, जो कि एक कंपनी के पक्ष में एक पॉजिटिव इंडिकेशन है, क्योंकि अगर आने वाले दिनों में कंपनी अगर अपना नेट प्रॉफिट पॉजिटिव में आता है तो कंपनी के लिए काफ़ी इंपैक्टफुल होगा और कंपनी का शेयर प्राइस में भी आपको इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपैक्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि कंपनी ऑलरेडी पिछले कुछ समय से काफ़ी ज़्यादा रिटर्न दे चुकी है, लेकिन कंपनी फाइव जी सेक्टर के लिए कंपनी ने ऐसा यहाँ पर परफॉर्म किया है पिछले कुछ समय से और आगे आने वाले दिनों में कंपनी अपना बैलेंस शीट को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव करेगी। अगर हम बात करें कंपनी के रिजर्व की तो जहाँ मार्च 2017 के अंदर कंपनी का रिजर्व माइनस आठ हज़ार दो सौ तीस करोड़ था, वो कंटिन्यूसली बढ़ता हुआ मार्च 2021 के अंदर माइनस चौबीस हज़ार पाँच सौ अस्सी करोड़, यानी कंपनी यहाँ पर कंटिन्यूसली यहाँ पर अपने रिजर्व को कम कर रही है और कंपनी का रिजर्व माइनस में है, कंपनी के ऊपर डेप्थ भी है। इस स्टॉक के लिए कंपनी का फाइनेंशियल ईयर 2023 का रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखने वाले हैं और उसी के साथ कंपनी का रिजर्व जो कंटिन्यूसली माइनस के अंदर आपको यहाँ पर बढ़ता हुआ दिखाई दिया है बैलेंस शीट में, वो भी कंपनी के लिए काफ़ी ज़्यादा बड़ा पॉइंट है, क्योंकि कंपनी अपना जो रिजर्व है कंटिन्यूसली माइनस के अंदर बढ़ा रही है। अगर कंपनी का रिजर्व इसी प्रकार माइनस में बढ़ता रहा तो कंपनी के लिए ये नेगेटिव पॉइंट होगा। और इस स्टॉक के लिए टेलीकॉम सेक्टर का स्टॉक है, इसके लिए कोई पार्टनरशिप और आगे आने वाले दिनों में कंपनी अगर बैलेंस शीट में इंप्रूवमेंट करती है तो आपको ऑब्वियसली इस स्टॉक में मल्टीबैगर रिटर्न मिल सकता है। Thank you दोस्तों, I hope video आपको पसंद आया होगा। इस स्टॉक में निवेश करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लें। I hope video आपको पसंद आया, कीप सपोर्टिंग।